क्या मोदी सरकार तिरंगे से हरे रंग को हजा देगी ओवेसी ने संक्सद में क्यों पूछा ये सवाल आईए जानते हैं AIMIM प्रमुकस दोदिन ओवेसी ने बुद्वार को लोग सभा में प्रधानमची नारेंजर मोदी पर जम करने शाना साथा संक्सद में बोलते हुए हैदराबाद के संक्षद ओवेसी ने कहा क्या मोदी सरकार तिरंगे से हरे रंग को हजा देगी सरकार को हरे रंग से इतनी समस्या क्यों है उन्होंने पूछा क्या पीएम मोदी चीनी घुसपेट पर बोलेंगे क्या बलकिस बानों को न्याय मिलेगा OBC ने केंजे बज़िट 2023 में अलपसंख्या की योजनाओं के लिए आवंटित किये जाने वाले फंड में कमी करने को लेकर भी भाजपा सरकार की आलोचना की वितवर्श 2024 के लिए अलपसंख्या कमामलों के मंचालाई के लिए आवंटित वजए में 38 प्रतीशत की कमी की गई है उन्होंने आरुप लगाया कि भाजपा सरकार नहीं चाहती कि इस देश में मुसल्मान परहे उन्होंने बिजेपी और कॉंग्रोस पर निशाना साते हुए कहा कॉंग्रोस और बिजेपी ने भारत में कूलीन तंत्र को जनम दिया है जो लोग देश से बेहिसाब दौलत लेकर भागे है क्या उस लिस्ट में मुगलों का नाम है लेकिन आप कुछ नहीं बोलेंगे उन्होंने कहा अगर हिंडनबर्ग भारत में होता तो उसे गैर कानूनी गतविधी अधिनियम का सामना करना पड़ता और मैं ये बात बहुत हलके तोर पर खेह रहा हूँ निव यॉक सत निवेशक अनुसंधान फिर्म हिंडनबर्ग रिसर्च में बोतम अजानी के इनुर्टित वाली कंपनियों पर स्टॉक के हिर फेर और धोका धरीका आरूप लगाया था 2019 में यूए पीए में किये गए बदलाव ने केंजर सरकार को बिना किसी मुकद में कि किसी भी व्यक्ति को अतंगवादी के रूप में बताकर उसे परेशान भी करने की शक्ती दी है ओवेसी ने आगे कहा है मेरा अनुरोध है कि पूजास्ता लधिनियम को भंग नहीं किया जाना चाहिए पीएम को चीन से डरना नहीं चाहिए और भारत में अलप संख्यकू का बज़िट बरहना चाहिए